म्यांमार में हुए तख्तापलट के बाद भारत म्यांमार सीमा के क्या हैं हालात? नमस्कार, मैं हूं नीरज राजपूत और आज फाइनल असॉल्ट आपके लिए लेकर आए हैं सीधे म्यांमार सीमा से सटे हुए मिजोरम से। म्यांमार में सेना के तख्तापलट के बाद से जो भारत और म्यांमार की जो सीमा है, करीब 1600 किलोमीटर लंबी जो सीमा है भारत की म्यांमार से सटी हुई, वहां पर सुरक्षा बेहद कड़ी कर दी गई है। और कड़ी इसलिए की गई है क्योंकि म्यांमार में जो म्यांमार सेना है वो जो आंदोलन चल रहा है वहां के नागरिकों का, उसको बुरी तरह से कुचलने के लिए लगी हुई है। यहाँ तक कि जो म्यांमार की police है वो तक भी जो है सेना के खिलाफ खड़ी हो गई है और जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है जो इस वक्त म्यांमार में चल रहा है उसका सपोर्ट police कर रही है। इस वक्त abp news की टीम मिजोरम में मौजूद है। मिजोरम से आ, क्योंकि बॉर्डर लग, लगा हुआ है म्यांमार का, म्यांमार का जो बॉर्डर है करीब 1600 किलोमीटर लंबा बॉर्डर है जो कि अरुणाचल प्रदेश से शुरू होकर मणिपुर और उसके बाद फिर मिजोरम में आता है। इस पूरे बॉर्डर की सुरक्षा की जिम्मेदारी असम राइफल्स की है। इस वक्त हम असम राइफल्स के ही साथ हैं। abp news की टीम यहाँ पर मौजूद है और जो जानकारी मिली है उसके बाद से हालांकि कोरोना की वजह से, जो कोरोना महामारी की वजह से ही जो बॉर्डर था पूरा सील कर दिया गया था, लेकिन अब क्योंकि बीच में कुछ दिनों के लिए जब coup हुआ म्यांमार में, तो मिजोरम की जो सरकार है उसने कुछ दिन के लिए ये बॉर्डर खोल दिया था और उसके बाद से ही जो जानकारी मिल पाई है, काफ़ी जो म्यांमार के जो नागरिक थे वो शरण लेने के लिए मिजोरम पहुंच गए। जो सरकारी आंकड़ा है उसके मुताबिक 300 ऐसे नागरिक हैं म्यांमार के जो भारत की सीमा में दाखिल हो गए थे। लेकिन जैसे ही केंद्र सरकार यानी गृह मंत्रालय को इसकी जानकारी मिली, गृह मंत्रालय ने निर्देश दिया कि मिजोरम सरकार इस तरह की कार्रवाई ना करे और मिजोरम सरकार ने फिर अपनी जो अपना आदेश दिया था उसको वापस ले लिया। लेकिन इस बीच में करीब करीब 300 शरणार्थी जो थे वो म्यांमार सीमा क्रॉस करके मिजोरम में पहुंच गए। इनमें से बताया जा रहा है कि 150 तो म्यांमार जो police है उसके कर्मी है, यानी कि myanmar police के कर्मी 150 हैं, उनके लिए यहाँ पर कैंप लगाया गया है। लेकिन इस आदेश के बाद, सरकार के आदेश के बाद जो असम राइफल्स है जिसकी जिम्मेदारी है इस पूरे बॉर्डर की सुरक्षा करने की, उसने इस बॉर्डर को पूरी तरह से सील कर दिया है क्योंकि पोरस बॉर्डर है। पोरस बॉर्डर यानी यहाँ पर इस तरह की भारत बांग्लादेश या फिर भारत पाकिस्तान की तरह कोई फेंसिंग नहीं है, तारबंदी नहीं है, इसलिए लोगों का मूवमेंट जो है एक दूसरे में बहुत जाता है। भारत और म्यांमार की जो जो सरकार है उनके बीच में वैसे भी फ्री मूवमेंट रेजीम का करार हो चुका है। फ्री मूवमेंट रेजीम यानी कि कोरोना से पहले दोनों देशों के जो बॉर्डर के जो गांव हैं, बॉर्डर के जो लोग हैं, वो 8-8 किलोमीटर एक दूसरे की सीमा में जा सकते हैं, 14 दिन तक रह सकते हैं बिना पासपोर्ट और वीजा के। इसी वजह से जो मिजोरम सरकार है उसने भी ये खोल दिया था, लेकिन अब इसको बंद कर दिया गया है बॉर्डर को। और साथ ही इस बात का भी खतरा है कि म्यांमार के जो नागरिक हैं, शरणार्थियों की आड़ में जो उग्रवादी संगठन है वो यहाँ ना पहुंच जाए, मिजोरम में ना पहुंच जाए, उसके लिए ही ये कड़े बंदोबस्त किए गए हैं। जहां पर हम लोग इस वक्त मौजूद हैं, मिजोरम में मौजूद हैं, क्योंकि भारत और म्यांमार की सीमा पर जो उग्रवादी संगठन है वो भी बहुत ज़्यादा एक्टिव थे। एक समय में 2015 में भारतीय सेना पर बड़ा हमला किया था उग्रवादी संगठनों ने। उसके बाद से क्रॉस बॉर्डर रेड्स भी की थी भारतीय सेना ने, लेकिन इसके बावजूद भी म्यांमार सेना ने भी कार्रवाई की थी, लेकिन इसके बावजूद भी हमेशा खतरा बना रहता है कि उग्रवादी संगठन इस तरह की पोरस बॉर्डर का फायदा उठाकर भारत की सीमा में ना दाखिल हो जाएं।